Chanakya I A S Academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे उधमपुर-श्रीनगर-बारामूला रेल लिंक के बारे में। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उधमपुर-श्रीनगर-बारामूला रेल लिंक पर देश की सबसे लंबी रेलवे सुरंग का उद्घाटन किया और कश्मीर घाटी पर पहली विद्युतीकृत रेलगाड़ी को हरी झंडी भी दिखाई। प्रधानमंत्री मोदी जम्मू में मौजूद थे और उन्होंने डिजिटल तरीके से एक साथ दो विद्युतीकृत रेलगाड़ियों को हरी झंडी दिखाई, जिसमें एक श्रीनगर से संगलदान तक और दूसरी संगलदान से श्रीनगर तक चलेगी। प्रधानमंत्री ने अड़तालीस पॉइंट एक किलोमीटर लंबे बनिहाल, खारी, सुंबर और संगलदान खंड का भी उद्घाटन किया। इस खंड पर यह सबसे लंबी सुरंग है जो बारह पॉइंट सतहत्तर किलोमीटर लंबी है और टी फिफ्टी के नाम से जानी जाती है। उत्तर रेलवे के अनुसार अब ट्रेन बारामूला से बनिहाल होते हुए संगलदान तक चल सकती है, जो पहले अंतिम गंतव्य स्टेशन या शुरुआती स्टेशन हुआ करता था। टी फिफ्टी को बनिहाल, खारी, सुंबल और संगलदान खंड पर पड़ने वाली ग्यारह सुरंगों में सबसे चुनौतीपूर्ण माना जाता है। अब हम बात करेंगे उधमपुर-श्रीनगर-बारामूला रेल लिंक परियोजना के बारे में, यानी कि यू एस बी आर एल के बारे में। उधमपुर-श्रीनगर-बारामूला रेल लिंक परियोजना हिमालय क्षेत्र में से ब्रॉड गेज रेल लाइन के निर्माण के लिए भारतीय रेलवे द्वारा शुरू की गई एक राष्ट्रीय परियोजना है, जिसका उद्देश्य कश्मीर क्षेत्र को देश के बाकी हिस्सों से जोड़ना है। यह हर मौसम वाली आरामदायक, सुविधाजनक और लागत प्रभावी जन परिवहन प्रणाली देश के सबसे उत्तरी पहाड़ी क्षेत्र के समग्र विकास के लिए उत्प्रेरक का काम करेगी। इस परियोजना के पहले तीन चरणों का निर्माण पूरा हो चुका है और कश्मीर घाटी में बारामूला, बनिहाल और जम्मू क्षेत्र में जम्मू उधमपुर कटरा के बीच ट्रेनों के संचालन के लिए ये लाइन चालू हो चुकी है। कटरा बनिहाल के बीच एक सौ ग्यारह किलोमीटर के खंड पर काम चल रहा है, जो अपने भूभाग और गहरी घाटियों से भरी नदियों की विस्तृत व्यवस्था के कारण सबसे कठिन और खतरनाक हिस्सा है। इस खंड में कई उत्कृष्ट पुल और सुरंगें बन रही हैं। इस खंड में ज्यादा रेल ट्रैक और सुरंगों में से या पुलों पर बनाए जाते हैं। इस परियोजना ने लोगों को रोजगार, समृद्धि और कनेक्टिविटी प्रदान की है। इस परियोजना से रियासी और रामबन के पिछले जिलों को विशेष रूप से लाभ हुआ है। अब तक दुर्गम रहे क्षेत्रों में अब सड़क संपर्क बन चुका है। चिकित्सा, शिक्षा, बाजार से जुड़ी और व्यावसायिक गतिविधियां लोगों के लिए आसानी से उपलब्ध हो गई हैं। एक सौ ग्यारह किलोमीटर लंबे कटरा बनिहाल खंड के निर्माण की लागत अब तक लगभग तीस हजार करोड़ रुपए रही है। दो हज़ार चौदह के बाद से इस परियोजना के लिए बजट आवंटन में कई गुना बढ़ोतरी हुई है, जिससे इसके निर्माण गतिविधियों में तेजी आई है। अब हम बात करेंगे कि इस परियोजना से रोजगार सृजन कैसे कनेक्टेड है।
भूमि मालिकों को रेलवे में नौकरी, जिन मामलों में उनकी पिचहत्तर प्रतिशत से ज्यादा जमीन का अधिग्रहण किया गया है, वो दिया गया है। इसके अतिरिक्त अठारह सौ तैंतीस पॉइंट बानवे हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण किया गया है और जमीन देने वाले लगभग सात सौ निन्यानवे पात्र लोगों को नौकरी दी गई है। ठेकेदारों के माध्यम से रोजगार का सृजन हुआ है। ये संख्या चौदह हजार उनहत्तर है, जो कि स्थानीय लोगों का लगभग पैंसठ प्रतिशत है। अब तक पांच लाख से ज्यादा श्रम दिवस के रोजगार सृजित किए जा चुके हैं। इसके अलावा कारीगरों का कौशल विकास किया गया है, जिसमें से कई अब कहीं और काम कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त संपर्क सड़कों का निर्माण भी हुआ है। दो सौ पाँच किलोमीटर से ज्यादा लंबी संपर्क सड़कों का निर्माण किया जा चुका है, जिसमें एक सुरंग और तीन सौ बीस पुल शामिल हैं। इससे दूर दराज के क्षेत्रों के तिहत्तर गांवों को कनेक्टिविटी प्रदान हुई है, यानी कि करीब एक पॉइंट पाँच लाख लोग लाभान्वित हुए हैं। पहले यहाँ सिर्फ पैदल या नाव द्वारा ही पहुंचा जा सकता था, लेकिन अब चौपहिया वाहनों से भी पहुंचा जा सकता है। P M G S Y की सड़कें अब इन अप्रोच सड़कों से निकल रही हैं, इसलिए परियोजना के पूरे होने का तत्काल लाभ स्थानीय आबादी तक पहुंच रहा है। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.